करिश्मा कपूर जब 16 एप्रिल को हमें एक एवेंट पर मिली थी तो उन्होंने इस बात को कंफेस किया था that she is ready to make a comeback in Bollywood लेकिन वो खोज रही है एक अच्छा रोल मैं काफी स्क्रिप्स में सुन रही हूँ और जब मुझे ठीक लगे कि मुझे ये फिल्म करनी है तो मैं जरूर करूँ और अब लगता है करिश्मा को उनकी ख्वाहिश का रोल मिल ही गया क्योंकि खबर आई है कि करिश्मा विक्रम भट की फिल्म डेंजरस इश्क में काम करने जा रही है इस फिल्म के साथ करिश्मा पात साल के बाद बॉलिवुड में अपना कमबैक करेंगी क्योंकि करिश्मा की लास्ट फिल्म थी मेरे जीवन साथी जो 2006 में रिलीज हुई थी बता दें कि विक्रम भट की जिस फिल्म को करिश्मा करने जा रही है उसे 3D में बनाया जाएगा ये एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म होगी जिसकी शूटिंग राजस्थान में सेप्टेंबर में शुरू की जाएगी बैसे हाल फिल्हाल में करिश्मा के उनके हस्बन संजे कपूर के साथ डिवोर्स की खबरे भी आई थी और ऐसा माना जा रहा था कि इसकी बज़ा करिश्मा की बॉलिवुड में कमबैक करने की खाहिश है जो संजे बिल्कुल नहीं चाहते वेल जो भी हो लेकिन फाइनली करिश्मा ने फिल्म साइन करी ली है अब देखना ये होगा कि आउडियोंस उन्हें कितना पसंद करती है